Property Dealer Association और Colonizer Association बर्नाला द्वारा म्यूंसिबल कमेटी में सरकार की खिलाफ धर्ना लगातार दूसरे दिन भी जारी रहा Property Dealer द्वारा 24 अगस्त की सुबह से कमेटी के दफ्तर में धर्ना दिया जा रहा है अब property dealers ने अनाजमंडी रोड को टेंट लगा कर जाम करके संखर्ष को और तीज कर दिया इस संबंधी जानकरी देते हुए property dealer शीशन बंसल ने बताया कि पंजाब सरकार की और से property की खरीद बेच पर NOC की लगाई शर्तों से आम लोगों के साथ property dealers को भी समस्याएं आ रही है Association द्वारा मांग की गई है कि NOC का मुद्धा खत्म किया जाए उन्हें कहा कि अगर उनकी मांगे ना पूरी की गई तो अगले चुनावों में वै हिमाचल और गुजरात में भी सरकार का विरोध करने के लिए जाएंगे इस मौके पर property dealer association के जिला अध्यक्षुन नरेंदर शर्मा, शशी बंसल, सुरिंदर बिट्टू, राजेश राजू, महेश लोटा, संजे सिंगला, ज्यान सिंग, काला राम, लाड़ी बंसल, सुनील कुमार, विनोध वर्मा, विजे कुमार और अमन शर्मा भी उपस्थित रहे, इस मुद्धे पर जब ईयो मनपरीत सिंग का पक्ष जानने की कोशिश की गई, तो उन्होंने फोन उठाना मुनासिव नहीं समझा, बर नाला से हलचल के लिए विनोध शर्मा की रिपोर्ट अब तरफिया गाज, रेजिडेंशल, पांसोर गाज मतली की है, कमर्सियल दा मतली के दुसी टैक्स पर के कमेड़ी दे विचे इनों से लेके तुसी रिजिस्टी करवा सागते हूं, वो तो नों कमेड़ीया नों हुकम देते सारे भी तुसे इनों से नहीं देनी, इस करके साथा सारे प्रावट जी आंदा, सारे लोक कांदा, किसे युपेंड बाहर पे जी ईनौने लिजिस्टी नहीं हु रही, किसे ने बच्चे ना बेज ब्याकारना है कि ईदा, को इस कुई रिजिस्टी नहीं हु रही है, तबापा आ जीने ने भील्कु ठप करके रखता, प